हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। तो आज के वीडियो के अंदर हम स्टडी करने वाले हैं Chemical Properties of Metals। ठीक है, तो पिछले वीडियो के अंदर हम फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल्स को कंप्लीट स्टडी कर चुके हैं। जिन्होंने वीडियो नहीं देखा है वो जाकर के आई बटन पे क्लिक करो, लिंक है, जाकर के उसको देखो, फिर यहाँ आ सकते हो। तो यहाँ पे मेटल्स जब रिएक्शन करते हैं ऑक्सीजन के साथ, मेटल्स जब रिएक्शन करते हैं Water के साथ, और मेटल्स जब रिएक्शन करते हैं एसिड के साथ, तो क्या होता है क्या नहीं होता है, ये आज के वीडियो के अंदर डिस्कशन हम करेंगे। अब यहाँ पे क्वेश्चंस कौन-कौन से आपसे पूछे जाते हैं, बेसिकली हम तो क्वेश्चन टू क्वेश्चन बात करते हैं, क्योंकि अगर हमने पढ़ाया एग्जाम में आप क्वेश्चन नहीं कर पाए तो फिर फायदा क्या पढ़ने का, है ना। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं ऑक्सीजन की और मेटल की, तो ये तो आप सभी जानते हैं कि मेटल और ऑक्सीजन रिएक्शन करके क्या बनाते हैं, मेटलिक ऑक्साइड। मेटल जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन होती है तो क्या बना देता है, मेटलिक ऑक्साइड बना देता है। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आपसे क्या पूछे जाते हैं, क्यों सोडियम और पोटेशियम को केरोसिन ऑयल में रखा जाता है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा एम्फोटेरिक ऑक्साइड एल्यूमिनियम के बारे में पूछा जाता है कि, अ, कौन से, कौन सा ऐसा यहाँ पे, अ, मेटल है जो मेटलिक ऑक्साइड बनाता है और फिर उसका जो मेटलिक ऑक्साइड है वो रिएक्शन कर लेता है एसिड और बेस के साथ, तो वो एम्फोटेरिक हो जाते हैं जो एसिड और बेस दोनों के साथ कर लेते हैं। या फिर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कौन, कई, कौन से ऐसे मेटल्स हैं जिन जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके एक प्रोटेक्टिव लेयर बना देते हैं, जो लेयर है वो प्रोटेक्शन की तरह से काम करती है, ये आपसे पूछ लिया जाता है। तो इस तरह के कुछ दो तीन चार क्वेश्चन हैं जो सारे पूछे जाते हैं आपसे। अ, मेटल जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है तो हमको, हम इनको अभी डिस्कशन कर लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको रिएक्टिविटी सीरीज बता देता हूँ। रिएक्टिविटी सीरीज क्या है, देखिए केदार नाथ का माली आलू जरा फीका पकाता है, और फिर यहां से आगे क्या होगा, हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट है मतलब मरकरी एच जी, आम आदमी पार्टी का यानी एच जी, फिर ओरम और फिर प्लेटिनम। तो इस तरह से डिक्रीजिंग ऑर्डर है। डिक्रीजिंग का मतलब समझ रहे हो, पहले पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम, मतलब ऐसे धीरे धीरे नीचे की तरफ चल रहे हैं हम, क्योंकि मेरे पास तो जगह नहीं थी। तो यहाँ से ऊपर जाओगे, फिर यहाँ से वापस कैसे आ जाओगे, नीचे आ जाओगे, ठीक है, फिर यहाँ से ऊपर जाओगे, फिर वापस नीचे आ जाओगे। तो ये रिएक्टिविटी सीरीज है। मतलब सर क्यों बता रहे हो ये रिएक्टिविटी सीरीज से होता क्या है, तो देखो रिएक्टिविटी सीरीज है नहीं आपको बताती है कि कौन मेटल ज़्यादा पावरफुल है, कौन ज़्यादा अच्छे से रिएक्शन कर सकता है, कौन मेटल कम पावरफुल है, कौन कम अच्छे से रिएक्शन कर सकता है, कौन करता भी है नहीं करता, कौन नोबल मेटल है। तो ये रिएक्टिविटी सीरीज से आपको थोड़ा समझ में आ जाएगा। कैसे, देखिए यहाँ पे ऊपर इसमें क्या रहा है, पोटेशियम, फिर सोडियम, फिर कैल्शियम। तो समझ जाओ सबसे ऊपर है वो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, सबसे ज़्यादा पावरफुल है, यानी पोटेशियम पावरफुल है, फिर सोडियम है, फिर कैल्शियम है, फिर मैग्नीशियम है, फिर एल्यूमिनियम, फिर जिंक, फिर iron, lead, hydrogen, copper, mercury, H G.
फिर यहाँ पे आपका अर्जेंटम यानी सिल्वर, ठीक है, चांदी, फिर ओरम यानी सोना, और फिर प्लेटिनम। ये सारे आपके पास क्या है, Metals हैं जो रिएक्टिविटी सीरीज में है। यहाँ पे एक चीज़ है हाइड्रोजन, जो आपको थोड़ा परेशान कर सकती है कि सर क्यों हाइड्रोजन को रखा जाता है, ये तो आपके पास गैस है लेकिन फिर भी इसको रिएक्टिविटी सीरीज में क्यों डाल रहे हो। तो अभी हम इतनी बड़ी बात नहीं करेंगे क्योंकि अभी तो हमने पढ़ना स्टार्ट भी नहीं किया, तो धीरे धीरे चिंता मत करो, सारी बातें कर लेंगे, आगे वीडियोज में समझेंगे हम हाइड्रोजन का भी ऐसा नेचर क्यों है। पर अभी सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि जब मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है तो क्या बनाता है, मेटलिक ऑक्साइड बनाएगा, डेफिनेट सी बात है। तो जैसे यहाँ पे पोटेशियम है, पोटेशियम ने यहाँ पे ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन किया। ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करने का मतलब समझते हो ना, मतलब कि बर्न होना, समझ गए। जब किसी ऑब्जेक्ट को जलाते हो, कार्बन को जलाते हो, पेपर को आग लगा देते हो, कौन सी रिएक्शन लिखते हो, C plus O two C O two, ऐसे तो लिखते हो। तो यानी आप ये समझ लो कि Metals को क्या कर रहे हो, बर्न कर रहे हो, जला रहे हो, ठीक है। तो पोटेशियम प्लस ऑक्सीजन, तो क्या, क्या बन जाएगा आपके पास, यहाँ पे आपके पास बन जाएगा के टू ओ, ठीक है, ये बन जाएगा पोटेशियम ऑक्साइड। फिर यहाँ पे सोडियम ने रिएक्शन किया, आप देखिए पहला मेटल मैंने, मैंने ले लिया यहाँ से, फिर दूसरा ले लिया, दूसरा मेटल हो जाएगा मेरे पास सोडियम, सोडियम ऑक्सीजन से रिएक्शन करेगा, क्या बनाएगा यहाँ पे एन ए टू ओ, ये बना दिया इसने एन ए टू ओ। उसके बाद और ले लेते हैं यहाँ पे आपके पास, अच्छा ये टू ओ क्यों लिख रहा हूँ मैं, बात को समझिए। जो, अ, मेटल और नॉन मेटल पहली बात तो रिएक्शन करते ही क्यों है, मैंने आपको बताया था पिछले वीडियो में, अ, कि पीरियोडिक टेबल में जिग जैग से राइट साइड सारे नॉन मेटल हैं, लेफ्ट साइड सारे कैसे हैं, Metals हैं, लेकिन सारे चारपाई वाली कुर्सी पे बैठना चाहते हैं। चारपाई वाली कुर्सी से मतलब क्या है, स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी कब आती है, जैसे यहाँ पे देखिए एक छोटा एग्जाम्पल ले लेता हूँ, वो सभी पे आप अप्लाई कर देना, ठीक है। जैसे ये मेरे पास सोडियम है, इसका एटॉमिक नंबर है इलेवन, ये मेरे पास ऑक्सीजन है, अभी तो ऑक्सीजन की बात कर रहे हैं तो इसका ही एग्जाम्पल लेते हैं, इसका एटॉमिक नंबर है एट। अब इनका इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन लिख के देख लेते हैं एक बार। तो सोडियम का इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन मेरे पास होगा, देखिए टू एंड एट कितने हो गए, टेन, ग्यारह में से दस गए, कितना बचा एक। ऑक्सीजन का लिख लेते हैं, ऑक्सीजन का देखिए टू एंड सिक्स, तो छः और दो, दो और छः कितने हो गए, आठ हो गए, ठीक है। ये इनका इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन है। अब इसके आउटर मोस्ट सेल में देखिए वन इलेक्ट्रॉन है और इसके आउटर मोस्ट सेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन है। सबको चाहिए कितने, एट, सबको आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए। स्टेबिलिटी का मतलब यही होता है कि सारे अपने आउटर मोस्ट सेल में आठ इलेक्ट्रॉन चाहते हैं। यहाँ पे छह, इसके पास एक है तो इसको कितने चाहिए, या तो सात चाहिए या फिर क्या करे अपने एक को भी बाहर निकाल दे, तो अपने एक को बाहर निकाल देता है। मतलब जैसी जिसकी रिक्वायरमेंट होती है वो वैसा काम कर लेता है। मेटल हमेशा अपने इलेक्ट्रॉन्स को डोनेट कर देते हैं, दानी की तरह से काम करते हैं। नॉन मेटल्स है ना, जैसे ऑक्सीजन, ये फ्लोरीन, ये सारे कटोरा लेके बैठे रहते हैं कि लाओ भैया ऑक्सीजन दे दो। और मेटल क्या करते हैं, दानी की तरह से ले जा, एक काम कर चलो ले जाओ ऑक्सीजन, हमारे पास ऑक्सीजन की कोई कमी नहीं है, एक दे दिया, दो दे दिया, तीन दे दिया, चार, ऑक्सीजन दे देते हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन दे देते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए इसके पास क्या है, सिक्स इलेक्ट्रॉन है, तो इसको कितने इलेक्ट्रॉन और चाहिए, दो, तो दो इलेक्ट्रॉन और चाहिए इसको। तो यहाँ पे देखिए इसने अगर जब सोडियम से रिएक्शन करी तो क्या हुआ, सोडियम के पास एक्स्ट्रा कितना था, यहाँ पे केवल एक था, तो एक सोडियम कितना दे सकता है, एक, तो दो सोडियम कितने दे सकते हैं, दो। तो यहाँ पे देखिए मैंने ऑक्सीजन को तो एक लिखा क्योंकि एक ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन की जरूरत थी, लेकिन एक सोडियम केवल एक ही दे सकता है, तो दो कौन कितने दे सकते हैं, दो, दो सोडियम दे सकते हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ पे कितने लिखे, सोडियम दो लिखे। समझ गए बात को आप, ठीक है। तो इस तरह से ये सारे सभी पे यही अप्लाई होगा, जब भी रिएक्शन होती है आपके पास इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर ही होता है, और, और रिएक्शन का कोई बहुत बड़ा यहाँ पे इशू नहीं होता कि सर रिएक्शन हो रही है पता नहीं क्या हो रहा है, केमिस्ट्री सर के ऊपर से जा रही है। केमिस्ट्री बहुत नीचे से जाती है, आप पकड़ के उसको थोड़ा सा नीचे लेके आओ तो समझ गए ना बात को। क्या है, केवल इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, इसी को हम केमिकल रिएक्शन बोल देते हैं। पुराने बॉन्ड टूट जाते हैं, नए बॉन्ड बन जाते हैं, नए बॉन्ड टूट जाते हैं, पुराने बॉन्ड बन जाते हैं, नहीं पुराने टूटते हैं नए बनते हैं। हाँ, तो ये क्या हो रहा है कि मतलब इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं तभी बॉन्ड टूटते बनते हैं, है ना, वैसे ऐसा याद रखो, ठीक। इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होना ही बॉन्ड का टूटना बनना होता है आपके पास। तो यहाँ पे देखिए दो, दो की तो हमने रिएक्शन करवा दी, तीसरा लेते हैं। तीसरा यहाँ पे कौन है, कैल्शियम। कैल्शियम रिएक्शन करेगा तो भी यही होगा। चलो यहाँ पे हम मैग्नीशियम को लेते हैं, तो मैग्नीशियम भी क्या बनाएगा, एम जी ओ टू। पर यहाँ से हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो उठ जाता है कि क्यों सोडियम और पोटेशियम को कैरोसिन ऑयल में भिगो के रखा जाता है। तो हमारा क्वेश्चन काफी बार हमसे जो एग्जाम में पूछा जाता है कि क्यों सोडियम और पोटेशियम को केरोसिन ऑयल में भिगो करके रखा जाता है, तो इसका यही रीजन है कि जैसे ही ये बाहर एटमॉस्फेयर में आता है ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है और तुरंत क्या बना देता है, यहाँ पे मेटलिक ऑक्साइड बना देता है और साथ में बहुत सारी हीट भी रिलीज कर देता है और उसी हीट से खुद जल जाता है, खुद में आग लग जाती है। यानी जैसे ही अगर आप सोडियम और पोटेशियम को खुला हवा में छोड़ दोगे इसमें आग लग जाएगी। इसीलिए इनको बाहर जब भी रिएक्शन केमिकल रिएक्शन लेबोरेटरीज में भी करी जाती हैं तो इनको टोंग से बहुत अच्छे से बहुत केयरफुली इनको बाहर निकाला जाता है केरोसिन ऑयल से, नहीं तो अदरवाइज इनको केरोसिन ऑयल में ही डुबो करके रखा जाता है कि ये बाहर एटमॉस्फेयर में आकर के ऑक्सीजन से रिएक्शन ना कर ले। समझ बात को, पहला क्वेश्चन का आंसर हमें मिल गया है। अब आगे चलता हूं, दूसरा क्वेश्चन जो आपसे पूछा जाता है कि कब जो Metals हैं वो एक प्रोटेक्टिव लेयर की तरह से काम करते हैं। तो पकड़ लेते हैं, चलिए भैया कैल्शियम को छोड़ देता हूं, यहाँ कैल्शियम रिएक्शन कर लेता है आराम से, इन्हीं की तरह बनाएगा। मैग्नीशियम, साथ में उसके बाद एल्यूमिनियम, उसके बाद यहाँ पे जिंक और उसके बाद आयरन को छोड़ दो, लेड। आयरन तो तुम्हें पता है ना, आयरन के ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके रस्ट बना देता है, जंग बना देता है। आयरन को छोड़ रहा हूं, यहां से क्या आ गया, लेड। ये याद कैसे करोगे, केदारनाथ का माली आलू जरा फीका पकाता है, रख लोगे ना याद। हाई कोर्ट है आम आदमी पार्टी का, दो भाग में याद रखना पड़ेगा इसको आपको, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक और लेड, ये चार ऐसे मेटल्स हैं, ये जब भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेंगे, ये चारों के चारों जब भी ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेंगे बनाएँगे तो वही मेटलिक ऑक्साइड। अगर एम जी रिएक्शन करेगा ऑक्सीजन के साथ क्या बनाएगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड, यानी एम जी ओ। लिख देता हूं, चलिए यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट ना हो, आप सोचेंगे पता नहीं क्या चीज़ है, सर ने लिखा ही नहीं। देखो M G plus O two क्या बनाएगा, टू एम जी ओ। अब ये टू लगा रहा हूं ना तो इससे समझ जाओ क्या हो गया, बैलेंस कर रहा हूं मैं सिर्फ। एल्यूमिनियम को लेंगे, एल्यूमिनियम क्या करेगा, ऑक्सीजन के साथ बनाएगा A L two O three. Valency, सिर्फ वैलेंसी सेटिस्फाई कर रहा हूं, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला पढ़े होंगे ना आपने भाई, एल्यूमिनियम की वैलेंसी कितनी होती है, एल्यूमिनियम की वैलेंसी तीन होती है, ऑक्सीजन की कितनी होती है, दो होती है, दोनों को क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं ना, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला लिखते थे तो ए एल टू और ओ थ्री, तो मैंने भी वही किया, यहाँ पे क्या लिखा ए एल टू और ओ थ्री, समझ गए बात को। तो इसी तरह से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर हो रहा है बस। लेकिन अब ये प्रोटेक्टिव लेयर की तरह से कैसे काम करते हैं, तो बेसिकली क्या होता है कि आपको याद हो तो मैंने आपको बताया था कि मैग्नीशियम को जलाने से पहले इसको साफ किया जाता है, मैग्नीशियम रिबन को जलाने से पहले। क्यों? क्योंकि वहां पे एक मैग्नीशियम ऑक्साइड की एक लेयर बनी होती है जो कि उसको बर्न नहीं होने देती है। बर्न नहीं होने देने का मतलब समझते हो, ऑक्सीजन से रिएक्शन नहीं करने देती है। जैसे आयरन है ना, आयरन आर्टिकल्स को बाहर छोड़ दो, थोड़े दिन में गल जाएंगे, खराब हो जाएंगे, जंग वंग लग के। आपको पता है समुद्र में कितने बड़े बड़े जहाज होते हैं पानी के, गल के खाक हो जाते हैं। किसके चलते? मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है उसके चलते। ये ऐसे में इनमें ऐसे आग नहीं लगती है कि भाई आग लग गई चलो जल गया, ये ऐसे ही जल जाते हैं। ऑक्सीजन धीरे धीरे रिएक्शन करता है, इनको खाता रहता है, खा जाता है पूरी तरह से इनको। तो ठीक उसी तरह से क्या होता है कि ये जो मेटल्स हैं ये क्या करते हैं, एक प्रोटेक्टिव लेयर बना देते हैं। आप देखते होंगे बहुत सारे ऐसे आर्टिकल्स हैं, जैसे कि बहुत सारे ऐसे यूटेंसिल्स हैं, बर्तन हैं, साइकिल की रिम, बाइस्किल, बाइक की रिम जो होती हैं, या फिर बाइक के जो हैंडल्स होते हैं, बाइस्किल के जो हैंडल्स होते हैं, बहुत सारे ऐसे गाड़ियों के पार्ट्स होते हैं, उन पे एल्यूमिनियम की एक लेयर बना दी जाती है। और उसका कारण क्या है, वो देखने में तो अच्छी लगती है, ये तो है ही, देखने में शाइनी होती है, पर दूसरा एक और रीजन है कि वो जो लेयर है वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके, क्योंकि एल्यूमिनियम है, रिएक्शन करके क्या बना देता है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड बना देता है, और एल्यूमिनियम ऑक्साइड है वो उसके बाद एटमॉस्फेयर में रिएक्शन नहीं करता है। मतलब एक बार हो गई रिएक्शन, एक प्रोटेक्टिव लेयर बन गई, अब उसके बाद नीचे वाला, उसके नीचे जो मेटल था वो भी सेफ है, और उसके ऊपर जो मेटल एल्यूमिनियम है वो तो खुद तो सेफ है ही। तो एक मोटी सी लेयर है वो एल्यूमिनियम की वहां पे चढ़ा दी जाती है। समझ गए बात को? तो ये दूसरा क्वेश्चन हो गया कि क्यों कुछ मेटल्स की जो लेयर है इस पे बना दी जाती है। तीसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है इस एल्यूमिनियम ऑक्साइड पे, ये बहुत परेशान करेगा आपको, अगर आपने आज ठीक से नहीं पढ़ा तो ये बहुत परेशान करेगा। इसको मैं एक बार रफ कर देता हूं। इसके बाद यहाँ पे हम बात करें एल्यूमिनियम ऑक्साइड की, और ये परेशान आपको कैसे कर सकता है, आपको बस एक बात याद रखनी है, फिर आपको ये परेशान नहीं करेगा। वो कौन सी? ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड है, मतलब एल्यूमिनियम में एल्यूमिनियम ने ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करी, सिंपल सी बात है, मेटल ने ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करी, मेटलिक ऑक्साइड बनेगा, ठीक है, बना देते हैं। A L two O three. अच्छा बैलेंस भी कर देते हैं, आप सोचोगे सर ने बैलेंस नहीं किया, तो यहाँ पे आपके पास ले लेते हैं, देखिए ये एल टू है, तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं क्या करता हूँ, इस ऑक्सीजन को यहाँ पे टू लगा दूंगा और यहाँ पे भी टू लगा दूंगा, तो हो जाएगा ए एल टू, और टू इंटू टू कितना हो जाएगा आपके पास फोर, और उसके बाद यहाँ पे कितना हो जाएगा, देखिए ऑक्सीजन कितने हैं, थ्री इंटू टू सिक्स है, तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ थ्री ओ टू, बैलेंस हो गई रिएक्शन, ठीक है, परेशानी होने वाली तो कोई बात ही नहीं है। अब इसके बाद क्या करते हैं, ये जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड है इसका एक नेचर होता है, ये एसिड और बेस दोनों के साथ रिएक्शन कर लेता है। और ऐसे metallic oxide, metallic oxide nature में कैसे होते हैं, मैंने आपको पहले भी पढ़ाया है, जब एसिड बेस वाला चैप्टर हमने पढ़ा, ये एसिड के साथ रिएक्शन करते हैं और क्या बना देते हैं, साल्ट और वाटर। इसका मतलब बेसिक नेचर के होते हैं, क्योंकि साल्ट एसिड और बेस रिएक्ट करके साल्ट वाटर बनाते हैं, और जब ये भी ऐसा कर रहे हैं तो इसका मतलब इनका भी नेचर कैसा है, बेसिक है। तो ये दोनों के साथ रिएक्शन करेगा, एसिड पे भी करेगा, बेस पे भी करेगा, और यहाँ पे साल्ट और वाटर फॉर्म कर देता है, तो इसलिए इसको एम्फोटेरिक ऑक्साइड कहा जाता है। इस पे क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो देखते हैं पहले, तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड यानी A L two O three, पहले एच सी एल के साथ रिएक्शन करवा दूं इसकी, एसिड के, एसिड ले लेते हैं, पहला यहाँ पे एसिड के साथ रिएक्शन करवा रहा हूँ, तो यहाँ पे ले लिया मैंने एच सी एल, रिएक्शन करेगा क्या बनाएगा, साल्ट और वाटर बनाएगा, तो वाटर तो लिख देते हैं हम, ये लिख दिया हमने वाटर एच टू ओ। साल्ट किसका बनेगा, देखिए ये मेटल है, ये नॉन मेटल है, मेटल और नॉन मेटल के बीच क्या बनता है, साल्ट बनता है, तो यहाँ पे लिख देते हैं ए एल और सी एल थ्री। फिनोमिना वही लगेगा, एल्यूमिनियम अकेला है, क्लोरीन तीन जुड़े, क्यों, क्योंकि एल्यूमिनियम की वैलेंसी कितनी होती है, प्लस तीन होती है, तो तीन इलेक्ट्रॉन देने थे इसको, क्लोरीन केवल एक इलेक्ट्रॉन ले सकता है, तो इसलिए तीन क्लोरीन जुड़े, तीन क्लोरीन ने मिलकर के एल्यूमिनियम से तीन इलेक्ट्रॉन ले लिए, इसने अकेले नहीं तीन दे दिए, समझ गए ना, तो A L C L three आया। तो ये उसके बाद देखिए, अगर मॉलिक्यूलर फॉर्मूला नहीं आते तो मेरी वो वीडियो भी आप जाके देख सकते हैं। तो इसके बाद देखिए आपके पास क्या हो गया, इसको बैलेंस कर देते हैं, ए एल टू यहाँ से ओ थ्री, अच्छा इसके बाद देखिए चलिए इसको कर देता हूँ सिक्स, उसके बाद यहाँ पे आपका हो गया एच टू ओ, इसको कर देता हूँ थ्री, और उसके बाद यहाँ पे A L C L three इसको भी कर देता हूँ टू, और मेरे ख्याल से अब ये बैलेंस है, ठीक है, बैलेंस हो गई है। तो ये तो हो गया क्या, देखिए क्या बन गया है, एल्यूमिनियम क्लोराइड यानी साल्ट और वाटर। दूसरा जब ये बेस के साथ रिएक्शन करता है तो बेस के साथ और करवा देते हैं, सबसे अच्छा बेस कौन सा याद आ रहा है आपको, मुझे तो ये आ रहा है सोडियम हाइड्रोक्साइड, समझ गए ना, सोडियम हाइड्रोक्साइड सबसे अच्छा बेस होता है, स्ट्रॉन्गेस्ट बेस होता है, उसी के साथ करवा देते हैं। जब रिएक्शन ही करवानी है तो हल्के के साथ क्यों करवाएं, तो ये एन ए ओ एच, ठीक है। और जब ये दोनों रिएक्शन करेंगे तो क्या बनेगा, साल्ट और वाटर बनेगा, लेकिन साल्ट थोड़ा सा इस बार क्या होगा, अलग होगा हमारा, तो यहाँ पे देखिए एरो लगा देता हूँ, और यहाँ पे बन जाएगा हमारे पास, पहले तो वाटर बनेगा और दूसरा क्या बनेगा यहाँ पे A N A एन ए ए एल और ओ टू, ये बन गया सोडियम एल्यूमिनेट। इसको क्या बोलते हैं? सोडियम एल्यूमिनेट बोलते हैं। और प्लस आपके पास बन गया Water. रिएक्शन को बैलेंस नहीं करना आता तो फिर से कर देता हूं। देखिए यहाँ पे आपके पास सोडियम है तो यहाँ पे मैं कर रहा हूँ टू, तो यहाँ पे अगर मैंने टू किया तो यहाँ पे मुझे कितना करना पड़ेगा? टू करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे जो Water है ये आपका बैलेंस रह जाएगा। एल्यूमिनियम की बात करते हैं तो देखिए टू एल्यूमिनियम है तो बैलेंस है, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि जब एल्यूमिनियम ऑक्साइड एसिड और बेस के साथ रिएक्शन करता है तो क्या होता है? तो साल्ट और Water बनाता है। यहां तो बन गया एल्यूमिनियम क्लोराइड, यहां बन गया सोडियम एल्यूमिनेट। समझ गए बात को? तीसरा क्वेश्चन ये था। और क्यों, क्या क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है, कौन से ऐसे मेटल हैं जो रिएक्शन करते ही नहीं है? ये देखो यहां से आ जाओ, आपके पास अर्जेंटम, ओरम, प्लेटिनम, मरकरी भी ले लो। चलो ये क्या है, बहुत पावरफुल मेटल है। पावरफुल का मतलब लेस पावरफुल मेटल है, मतलब ये नोबल मेटल्स की कैटेगरी में आ जाते हैं। ये ना अर्जेंटम, चांदी, सोना, प्लेट, इसलिए तो इनके बनाए जाते हैं आभूषण वगैरह, जितने गहने वगैरह हैं वो इनके बनाए जाते हैं। क्यों? ज्वेलरीज में यूज होता है इनका। क्यों? क्योंकि अगर मान लो कि लोहे की ज्वेलरी बनाई, संदूक में रखी, दो तीन दिन बाद निकालो, पता लगा जंग लग गया, लोहे की ज्वेलरी थी उस पर। तो सोने की इसलिए तो बनाई, बना रहे हैं ना भाई, चांदी की सोने की इसलिए बना रहे हैं, ठीक है। कॉपर है, अर्जेंटम है, रिएक्शन नहीं करते हैं, और रिएक्शन करते हैं तो भी एक ब्लैक कलर की कोटिंग इन पे बन जाती है जो साफ हो जाती है इजीली। देखते हो ना कई बार चांदी के गहने वगैरह होते हैं, वो उनके ऊपर एक ब्लैक कलर का सब्सटेंस जमा हो जाता है और उसको फिर दे देते हैं साफ करवाने के लिए और क्लीन करवा के उनको ले आते हैं। समझ गए बात को? तो ये चार चीजें हैं बेसिकली जब मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है। पहली बात सुनो, मेटल जब ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करता है मेटलिक ऑक्साइड बनाएगा। क्वेश्चन क्या पूछा जाएगा, सोडियम और पोटेशियम को केरोसिन में भिगो के क्यों रखते हैं? पता चल गया, क्योंकि बहुत हाई रिएक्टिव, बहुत हीट रिलीज होती है और आग पकड़ लेते हैं, इसलिए रखते हैं। दूसरा आपसे पूछेगा कौन सा, यहाँ पे देखिए कि कौन से ऐसे मेटल्स हैं जो ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके और एक प्रोटेक्टिव लेयर क्रिएट कर देते हैं। तो आप बताओगे ये चारों मेटल आपके कौन कौन से, यहाँ पे मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक और आपके पास ये लेड, ये चारों बताओगे आप, ठीक है। तो ये ऐसे मेटल्स हैं जो रिएक्शन कर लेते हैं और ये क्या बना देते हैं, जिंक याद होगा आपको गैल्वेनाइजेशन प्रोसेस में आयरन पे जिंक की लेयर इसलिए बनाते हैं क्योंकि जिंक क्या है, हाई रिएक्टिव मेटल होता है और ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके जिंक ऑक्साइड की लेयर बना लेता है और आयरन को प्रोटेक्ट करता है, समझ गए ना। तो ये है। तीसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा एम्फोटेरिक ऑक्साइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड पे क्वेश्चन आएगा, ठीक है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड पे क्वेश्चन आएगा, एसिड और बेस के साथ रिएक्शन करता है तो क्या करते हैं। चौथा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा non metals, कौन से ऐसे नोबल मेटल्स हैं जो रिएक्शन करते ही नहीं है, राजा है। नोबल का मतलब राजा होता है, भाई मैं तो किसी के साथ रिएक्शन नहीं करने वाला, ना मुझे इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, ना मुझे किसी से लेना, ना मुझे किसी से देना, समझ गए बात को। तो ये लेस रिएक्टिव है, समझ गए। कौन, कॉपर, ये आपके पास कॉपर भी आ जाता है, कॉपर वैसे रिएक्शन कर लेता है, ठीक है, पर एक ब्लैक कोटिंग है, वो ग्रीन कोटिंग आपको याद होगा, हरे कलर की मैंने पहले बताई थी इसमें। तो उसके बाद मरकरी, अर्जेंटम, ओरम और ये प्लेटिनम, ठीक है। तो ये सारे कुछ क्वेश्चन इसमें से आपसे पूछे जाते हैं।
अब मैं चलता हूं अगली यहाँ पे टाइप पे, हमारा मेटल जब Water के साथ रिएक्शन करते हैं तो क्या होता है। इसमें से जो क्वेश्चन आएंगे मैंने आपको बता दिए क्या आ सकते हैं। अब चलते हैं, देखिए तो जब आपका मेटल Water के साथ रिएक्शन करता है तो बना देता है आपके पास मेटलिक ऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस। उसके बाद वो जो मेटलिक ऑक्साइड है वो फिर से रिएक्शन करता है यहाँ पे Water के साथ और क्या बना देता है, हाइड्रोक्साइड बना देता है, मेटलिक हाइड्रोक्साइड। तो इसको कुछ इस तरह से हम लिख लेते हैं। जैसे यहाँ पे पहले क्या होता है, आपके पास मेटल है, मेटल है और ये रिएक्शन करता है Water के साथ और क्या बना देता है आपके पास, मेटलिक ऑक्साइड, मेटलिक ऑक्साइड और उसके बाद प्लस क्या बना देता है, हाइड्रोजन गैस है वो रिलीज हो जाती है। इस हाइड्रोजन गैस का टेस्ट भी कर सकते हो, कैसे, ये वही गैस है जो पॉप साउंड के साथ बर्न होती है। कैंडल लेके जाओगे टेस्ट ट्यूब के ऊपर तो यहाँ पे बर्न होगी। चलिए इसको एक बार देख लेते हैं इस टेस्ट ट्यूब के अंदर कि यहाँ पे एक बर्नर लगाया हुआ है और यहाँ पे एक कॉटन का टुकड़ा है जिसको भिगोया हुआ है। तो ये जो कॉटन का टुकड़ा है जिसको भिगोया हुआ है, इसके सामने एक मेटल का सैंपल रख दिया गया है और जब इसको बर्न किया जा रहा है तो क्या हो रहा है बेसिकली कि यहाँ से मेटल ऑक्साइड जा रही है और आपको पता है जब ये मेटल ऑक्साइड Water के साथ रिएक्शन करेगी तो मैंने अभी अभी बताया क्या बनाएगी आपके पास, मेटलिक हाइड्रोक्साइड बनाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे इस टेस्ट ट्यूब में आप देख रहे होंगे ऊपर की तरफ हाइड्रोजन है वो रिलीज हो रही है और इसका चाहे तो आप टेस्ट भी कर सकते हैं क्योंकि ये वो गैस है जो पॉप साउंड के साथ बर्न होती है। तो यहाँ पे हमारे पास जब ये मेटलिक ऑक्साइड दोबारा से रिएक्शन करती है किसके साथ, यहाँ पे मेटलिक ऑक्साइड है, रिएक्शन करेगी Water के साथ और क्या बना देगी आपके पास, मेटलिक हाइड्रोक्साइड बना देगी। ठीक है, तो इतनी बात आप समझ गए। इसके बाद देखिए मेटलिक ऑक्साइड नेचर में कैसे होते हैं आपको पता है, बेसिक होते हैं और जब वो रिएक्शन करते हैं किसके साथ, Water के साथ, तो वो हाइड्रोक्साइड बनाएंगे क्योंकि OH किसमें आपको आर्हेनियस याद होगा, मैंने बताया था जब एसिड और बेस वाला चैप्टर हमने पढ़ा कि अकॉर्डिंग टू आर्हेनियस हाइड्रोक्साइड आयन कौन देते हैं, जो बेस होते हैं, यानी OH माइनस हाइड्रोक्साइड आयन। तो यहाँ पे हम बात कर लेते हैं क्वेश्चंस की। सबसे पहला देखिए, फिर वहीं आता है सोडियम और पोटेशियम, हाईली रिएक्टिव है। जब इनको रिएक्शन करवाओगे तो देखिए यहाँ पे आपके पास पोटेशियम है और Water के साथ रिएक्शन करेगा, यानी मेटल ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करेगा, क्या बनाएगा, मेटलिक हाइड्रोक्साइड। क्या बना देते हैं, देखिए पहले बीच में क्या हुआ, मेटल ने ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन किया मेटलिक ऑक्साइड, फिर मेटलिक ऑक्साइड ने वापस ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन किया मेटलिक हाइड्रोक्साइड। तो ये सीधे ही मेटलिक हाइड्रोक्साइड बना देते हैं, हाईली रिएक्टिव है। प्लस यहाँ पे बहुत सारी हीट है वो रिलीज हो जाती है, इसको बैलेंस कर देंगे आप कहेंगे तो देखिए यहाँ पे टू के कर देता हूँ और यहाँ पे टू एच टू ओ कर देता हूँ और यहाँ पे आपके पास हो जाएगा टू के ओ एच, बैलेंस हो गई हमारे पास। हीट बहुत रिलीज हो जाती है। एक और लिख लेता हूँ फिर बताऊंगा क्वेश्चन। सोडियम, ये देखिए ये सोडियम है और सोडियम भी रिएक्शन करेगा Water के साथ एच टू ओ के साथ, तो क्या बनाएगा यहाँ पे आपके पास एन ए ओ एच बना दिया, सोडियम हाइड्रोक्साइड बेस बन गया, ये भी बेस बन गया, बेसिक हाइड्रोक्साइड बना देते हैं ना। उसके बाद यहाँ भी बहुत हीट रिलीज होगी। पहला क्वेश्चन आपसे यही पूछा जाता है।
कि सोडियम और पोटेशियम जब Water के साथ रिएक्शन करते हैं तो क्या बनाते हैं, वहां भी पूछा जाता है ऑक्सीजन में भी। तो आपको पता है ये हाईली रिएक्टिव है, सबसे ऊपर बैठे हैं, पोटेशियम सोडियम बहुत ऊपर बैठे हुए हैं, रिएक्शन करते हैं तुरंत आग पकड़ लेते हैं। जैसे इनको Water में डालोगे ब्लास्ट हो जाएगा, इतनी सारी हीट रिलीज होती है और वो हीट इतनी होती है जिससे इजीली इनमें आग लग जाती है, पानी में डालने पे भी इनमें आग लग जाती है। आप सोचो कितने खतरनाक मेटल हैं, बाहर ऑक्सीजन में जलते तो क्या होता, जब Water के अंदर डालने में आग लग रही है। समझ गए ना बात को। पहला क्वेश्चन यही पूछा जाता है। फिर उसके बाद सेकंड यहाँ पे पॉइंट आता है कैल्शियम। क्या कैल्शियम भी आग पकड़ लेता है? कैल्शियम रिएक्शन तो करता है, यानी कैल्शियम जब रिएक्शन करेगा Water के साथ क्या बनाएगा, यहाँ पे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सी ए, यहाँ पे लिख देता हूँ calcium hydroxide C A O H two, ठीक है, और प्लस यहाँ पे हाइड्रोजन गैस भी रिलीज होगी, ठीक है, यहाँ पे भी होगी हाइड्रोजन गैस रिलीज, ठीक है, यहाँ पे भी कर देते हैं ये एच टू, और यहाँ पे भी होगी आपके पास एच टू, ये हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी, यहाँ भी होगी, यहाँ भी होगी और यहाँ भी होगी। लेकिन यहाँ पे हीट तो है, हीट तो यहाँ पे होगी, लेकिन इतनी हीट नहीं होगी कि ये रिएक्शन कर सके, रिएक्शन करके और ये आग पकड़ सके। यानी इनमें तो इतनी सारी हीट रिलीज होती है पोटेशियम और सोडियम में तो, कि वो जो हीट है उससे ये आग को पकड़ लेते हैं, फायर को कैच कर लेते हैं, पर कैल्शियम रिएक्शन तो कर लेगा। अच्छा, एक ये और पूछा जाता है कि ये क्या ठंडे पानी के साथ रिएक्शन कर लेते हैं या कि गर्म पानी के साथ रिएक्शन करते हैं, तो ये जो पोटेशियम और सोडियम है ये तो कोल्ड Water के साथ रिएक्शन कर लेते हैं, कैल्शियम भी कोल्ड Water के साथ रिएक्शन कर लेता है, तीनों कर लेते हैं कोल्ड Water के साथ रिएक्शन, लेकिन मैग्नीशियम नहीं करता, ये हॉट Water के साथ रिएक्शन करता है, गर्म पानी के साथ रिएक्शन कर सकता है, ठंडे पानी के साथ मैग्नीशियम रिएक्शन नहीं करेगा। तो ये भी क्वेश्चन हो गया हमारा। पहला क्या हो गया, सोडियम पोटेशियम, दूसरा कैल्शियम हॉट Water के साथ रिएक्शन कर तो लेता है, बना भी लेता है मेटलिक हाइड्रोक्साइड, बना लिया ना magnesium hydroxide, sorry calcium hydroxide और हाइड्रोजन गैस, लेकिन अब ये आग नहीं पकड़ सकता क्योंकि इसके पास इतनी हीट नहीं है, ठीक। फोर्थ पॉइंट यहाँ पे चलिए इसको एक बार रफ कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास पोटेशियम, सोडियम और कैल्शियम, ये सारे किसके साथ, कोल्ड Water के साथ तो रिएक्शन कर लेते हैं। अब जो आ रहा है आपके पास मैग्नीशियम, ये किस कौन से Water के साथ रिएक्शन करेगा, हॉट Water के साथ। ये ठंडे पानी के साथ रिएक्शन नहीं करता, ये हॉट Water के साथ करता है। क्या बनाएगा, मैग्नीशियम रिएक्शन करेगा यहाँ पे किसके साथ, ऑक्सीजन के साथ, Water के साथ, सॉरी। क्या बनाएगा, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड M G O H two, और साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाएगी, ठीक है। बैलेंस आप कर लेंगे तो, लेकिन रिएक्शन किसके साथ करेगा, हॉट Water के साथ करेगा। ये हो गया हमारा, ठीक है। उसके बाद आगे देखिए, ये एल्यूमिनियम, जिंक, आयरन, ये रिएक्शन तो करते हैं, पर ना तो ठंडे पानी के साथ ना गर्म पानी के साथ, ना तो कोल्ड Water के साथ ना हॉट Water के साथ। तो किसके साथ करेंगे, स्टीम के साथ। यानी ये स्टीम के साथ रिएक्शन करते हैं, भाप के साथ रिएक्शन करते हैं। ये तो कोल्ड Water के साथ कर लेंगे आराम से, बहुत रिएक्टिव है, ये तो चाह ही रहे हैं कि हम कब रिएक्शन करें, कब केरोसिन ऑयल से हमें बाहर निकाला जाए।
ये जो हॉट Water के साथ रिएक्शन करता है मैग्नीशियम, ये कोल्ड के साथ नहीं करता। जैसे देखिए, क्योंकि देखिए क्या हो रहा है, रिएक्टिविटी धीरे धीरे लो होती जा रही है। उसके बाद एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन, ये स्टीम के साथ रिएक्शन करते हैं। आपको पता है ना, आयरन एटमॉस्फेयर में जो नमी प्रेजेंट होती है, जो मॉइस्चर प्रेजेंट होता है, स्टीम ही तो होती है, तो उसके साथ रिएक्शन करता है। तो ये स्टीम के साथ रिएक्शन करते हैं, तो लिख देता हूँ रिएक्शन यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे एल्यूमिनियम है, वो क्या करेगा, यहाँ पे Water के साथ रिएक्शन करेगा एच टू ओ, और क्या बना देगा यहाँ पे आपके पास A L two O three, यानी एल्यूमिनियम ऑक्साइड, और साथ में क्या बना देगा यहाँ पे हाइड्रोजन गैस। तो अब देखिए यहाँ से आपके पास क्वेश्चन क्या हो गया, सबसे पहले सोडियम और पोटेशियम कोल्ड Water के साथ रिएक्शन कर तो लेते हैं, बहुत हीट रिलीज करते हैं, इसलिए केरोसिन ऑयल में डुबो के रखते हैं, पता है आपको ये बात। बनाते क्या है, मेटलिक हाइड्रोक्साइड बनाएंगे, वही जो सब बना रहे हैं। दूसरा यहाँ पे कैल्शियम रिएक्शन तो कर लेता है कोल्ड Water के साथ, ठंडे पानी के साथ, पर इतनी हीट नहीं है कि आग पकड़ ले। तीसरा पॉइंट क्या होगा, यहाँ पे आपके पास मैग्नीशियम, मैग्नीशियम रिएक्शन तो करता है, और इसको इसी कॉम्बिनेशन में याद रखना आप, केदारनाथ का माली आलू जरा फिक्का पकाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, हॉट Water के साथ रिएक्शन करेगा, ठंडे पानी के साथ नहीं करेगा, मेटलिक हाइड्रोक्साइड बनाएगा, और इतनी हीट तो रिलीज करने का मतलब ही नहीं है कि आग पकड़ ले, क्योंकि कैल्शियम ही नहीं कर पाया तो तुम क्या ही कर लोगे, जब कैल्शियम नहीं कर सकता था तो। उसके बाद देखिए एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन, ये ना तो ठंडे के साथ करेंगे ना गर्म पानी के साथ करेंगे, तो किसके साथ करेंगे, स्टीम के साथ करेंगे। क्या बनाएंगे, वही मेटलिक ऑक्साइड बनाएंगे और हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाएगी, ठीक है। और एल्यूमिनियम ऑक्साइड तो क्या है, एम्फोटेरिक है, एसिड और बेस दोनों के साथ करता है। उसके बाद कौन नहीं करेंगे, तो कॉपर, कॉपर रिएक्शन नहीं करेगा। उसके बाद यहाँ पे आपके पास मरकरी है, फिर यहाँ पे अर्जेंटम यानी सिल्वर है, चांदी, फिर उसके बाद ओरम है, ओरम मतलब गोल्ड, सोना, और फिर प्लेटिनम, ये रिएक्शन नहीं करते क्योंकि नोबल है। उसके बाद थर्ड पॉइंट हमारा आता है मेटल प्लस एसिड। तो इसको वैसे तो हम पहले पढ़ चुके हैं, एक बार और बता देता हूं आपको, इसको रफ कर देते हैं पहले। वैसे तो हम पहले पढ़ चुके हैं, जब मेटल एसिड के साथ रिएक्शन करते हैं तो आपके पास क्या बनाते हैं, बेसिकली साल्ट और हाइड्रोजन गैस। पर एक बार और एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं। तो भाई यहाँ पे पोटेशियम और सोडियम, ये तो क्या है, बहुत अच्छे यहाँ पे Metals हैं। कैल्शियम है, ये भी एक बहुत अच्छा मेटल है, हाई रिएक्टिव है, तो रिएक्शन कर ही लेंगे। लेकिन यहाँ पे बात करते हैं मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक। तो मैग्नीशियम, फिर यहाँ पे आएगा आपके पास एल्यूमिनियम, फिर यहाँ पे देखिए क्या आएगा आपके पास जिंक, और फिर यहाँ पे आएगा आयरन। ये यहाँ पे रिएक्शन करते हैं और ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है, लेकिन क्या होता है यहाँ पे बबल्स क्रिएट हो जाते हैं। बबल्स क्यों क्रिएट हो जाते हैं, जैसे एक एग्जांपल लेता हूँ, ये मैग्नीशियम है, इसने एच सी एल के साथ रिएक्शन करी, क्या बनाएंगे, M G C L two, magnesium chloride, plus में हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी। तो ये जो हाइड्रोजन गैस है इसकी वजह से बहुत सारे जो बबल्स हैं वो फॉर्म हो जाते हैं, ठीक है। तो ये रिएक्शन होती है तो बबल्स फॉर्म होते हैं। अब काफ़ी बार ये भी पूछ लिया जाता है क्या कॉपर रिएक्शन करता है एसिड के साथ, तो क्या कॉपर plus H C L, ये रिएक्शन पॉसिबल है? नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे कॉपर है वो देखिए क्या आप देख सकते हैं कि लेस रिएक्टिव मेटल की कैटेगरी में आ जाता है, तो ये जो रिएक्शन है वो पॉसिबल नहीं हो पाएगी। तो ये काफ़ी बार इस तरह से आपको दे दिया जाता है मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक और आयरन, और बोला जाता है कि इनको अरेंज करो कि एसिड के साथ कौन ज़्यादा अच्छे से रिएक्शन करेगा। तो आप ठीक यही ऑर्डर, और ये ऑर्डर आपको याद रखने की जरूरत नहीं है। अगर आपने केदारनाथ का माली आलू जरा फीका पकाता है याद रख लिया तो समझ गए ना बात को। एक बार फिर बता देता हूं, देखिए K for Kedar, N N A for Nath, फिर का माली आलू जरा फीका पकाता है, फिर हाई कोर्ट है आम आदमी पार्टी का। समझ गए ना बात को। तो हर मेटल के लिए हमने एक अल्फाबेट को ले रखा है, तो ये याद रखेंगे तो फिर इनकी याद रखने की जरूरत ही नहीं है। जब भी इनसे क्वेश्चन आए एसिड का, जब जब किसी ऑक्सीजन के साथ आए या फिर Water के साथ आए या फिर एसिड के साथ आए, अपनी रिएक्टिविटी सीरीज को लिखो और वहां से चलते चलो सोडियम पोटेशियम। तो टोटल मिलाकर के मैंने देखो अब यहाँ पे रिमाइंड करते हैं कौन कौन से क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए। मैंने यहाँ पे टोटल क्वेश्चन आपको बताए। जब एक तो सोडियम और पोटेशियम है, इसको क्यों यहाँ पे केरोसिन ऑयल में रखते हैं, क्योंकि Water के साथ भी बहुत फास्ट रिएक्शन करता है, ऑक्सीजन के साथ भी बहुत फास्ट रिएक्शन करता है, हीट बहुत रिलीज होती है, तुरंत आग पकड़ लेता है। फिर उसके बाद कौन से ऐसे Metals हैं जिनकी ऑक्साइड है वो एक प्रोटेक्टिव लेयर की तरह से काम करती है, तो फिर ये आगे हमने देखे थे मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक और यहाँ पे लेड, इनके लिए, ठीक है। फिर उसके बाद कौन से ऐसे Metals हैं जो रिएक्शन करते ही नहीं है, कौन से ऐसे मेटल के ऑक्साइड हैं, एल्यूमिनियम ऑक्साइड जो कि एम्फोटेरिक है, ये हमने पढ़ा। कौन से ऐसे मेटल है जो कोल्ड Water के साथ कर ले कर लेते हैं रिएक्शन, तो ये सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम। कौन हॉट Water के साथ करता है, मैग्नीशियम। कौन यहाँ पे दोनों के साथ नहीं करता, ना हॉट ना कोल्ड, स्टेम के साथ करते हैं, तो एल्यूमिनियम, जिंक, आयरन। फिर कौन ऐसे हैं जो Water के साथ भी नहीं करते, तो फिर ये आपके पास लेड, कॉपर, मरकरी, फिर सिल्वर और फिर ओरम और प्लेटिनम, ये नहीं करते, उसके साथ भी रिएक्शन नहीं करते। मेटल जब एसिड के साथ रिएक्शन करता है तो क्या बनाता है, साल्ट और हाइड्रोजन गैस क्रिएट कर देता है। यहाँ पे रिएक्टिविटी सीरीज क्या है इनके लिए, तो ये जो ऑर्डर है ये आप लिख सकते हो डिक्रीजिंग ऑर्डर, पहले मैग्नीशियम है, फिर उसके बाद यहाँ पे एल्यूमिनियम है, फिर जिंक है, फिर आयरन है, तो ये जो ऑर्डर है वो आप लिख सकते हो। क्या कॉपर रिएक्शन करता है एसिड के साथ? नहीं करता। ये सारे कुछ क्वेश्चन हैं। ये मैंने आपको Chemical प्रॉपर्टीज है वो बता दी Metals के लिए। तो अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट में लिखिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ। मैं मिलूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, have a nice day.